हेलो फ्रेंड्स, आज को वर्कशॉप में हम drilling machine को repair करना सीखेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप भी किसी भी drilling machine को आसानी से घर पर ठीक कर पाओगे। इस वीडियो में मैं आपको step by step बताऊंगा कि हमें drilling machine को किस तरीके से repair करना है। तो सबसे पहले इसे हम ओपन करेंगे और ओपन करने के लिए हमें सारे स्क्रू को निकाल देना होगा। drilling machine को ओपन करने के बाद सबसे पहले हमें इसके सारे वायर को चेक करना है कि कोई वायर इसमें से, इसके पिन में से निकला तो नहीं है या फिर कोई वायर जला तो नहीं है, क्योंकि जब हम इसे ऑन करते हैं तो इसमें हाई करंट का फ्लो होता है और हाई करंट फ्लो होने के कारण इसका जो यहाँ पे स्पार्क भी होता है और इसके कारण हो सकता है कोई वायर जल गया हो या फिर कोई वायर निकल गया हो और ये वाइब्रेशन भी बहुत ज़्यादा करता है, इसके कारण इसके पिन से वायर भी निकल सकता है। फिर सेकंड स्टेप में हमें इसके स्विच को चेक करना है। इसका जो स्विच स्विच है टू वे स्विच रहता है। टू वे स्विच नहीं मतलब कि इसके न्यूट्रल और फेज दोनों में इसका स्विच लगा हुआ रहता है। नॉर्मली घर में जो बोर्ड बोर्ड रहता है उसमें सिर्फ लाइव में स्विच रहता है, यहाँ पे न्यूट्रल और लाइव दोनों में स्विच रहता है drilling machine के अंदर। फिर आपको इसका कार्बन ब्रश चेक करना है कि कार्बन ब्रश तो नहीं घिस गया है, इसका कार्बन ब्रश घिस जाता है, इसके कारण से भी ये नहीं रोटेट करता है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे जो एक वायर है ये टूटा हुआ है, स्पार्क के कारण ये यहाँ से जल गया है। मैं इस drilling machine को पहली बार ओपन किया हूँ, इससे पहले मैं किसी भी drilling machine को ना ही ओपन किया और ना ही ओपन किया करता हुआ देखा, लेकिन उसके बाद भी मुझे इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस है कि मैं इस drilling machine को आसानी से ठीक कर दूंगा, क्योंकि क्योंकि मेनली जो ज़्यादातर machine है उसमें उसके अंदर motor ही रहता है और motor का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो मुझे अच्छे से मालूम है। किसी भी motor का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो मैं देख के ही पता कर लेता हूँ कि ये कौन सा motor है और किस तरीका से ये वर्क करता होगा। तो चलिए इसके अंदर भी जितना स्क्रू है उसे भी ओपन कर लेते हैं और इसके मैं हर एक पार्ट्स के बारे में आपको दिखाऊंगा और इसे मैं साफ भी कर लूँगा। ये जो आप देख सकते हो यही मेन motor है और यहाँ पर जो स्विच है कार्बन ब्रश है, इसके अंदर कार्बन ब्रश लगा हुआ रहता है, इसे हम अच्छे से साफ कर लेंगे किसी ब्रश के माध्यम से। मेनली motor के अंदर दो पार्ट होता है, एक रोटेटिंग पार्ट और एक स्टेटर पार्ट। इसके अंदर जो सेंटर में आपको दिख रहा है वो रोटेटिंग पार्ट है और ऊपर से जो मेटल दिख रहा है वो स्टेटर पार्ट है। ये यहाँ पे आके फिक्स हो जाएगा। फिर हम इसका जो सारा वायर है इसके पिन में हम आसान अच्छे से लगा देंगे और टाइट करके लगाएंगे, क्योंकि यदि ज़रा भी ढीला रहेगा तो वो स्पार्क करेगा और स्पार्क करने के कारण ही ये वायर जल जाता है। एक्चुअली इसके अंदर जो वायर लगा हुआ रहता है वो हार्ड वायर लगा हुआ रहता है, लेकिन जब जब ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करता है इसके कारण इसका वायर ढीला हो जाता है और ढीला होने के कारण ये स्पार्क करना शुरू हो होता है और स्पार्क करने के कारण ये जलना शुरू होता है। इसलिए आपको हर एक वायर को अच्छे से टाइट करना है। फिर हम इसके सारे स्क्रू को अच्छे से लगा देंगे कि ये अपने एक्सिस पे रोटेट करे। यदि ये अपने एक्सिस पर नहीं रोटेट करेगा तो फिर ये वाइब्रेट करेगा ज़्यादा। आप इसका जो गियर पार्ट है और इसका motor पार्ट है इसे आप सेपरेट भी कर सकते हो। पहले ये देख सकते, देख लो ये motor पार्ट है इसका, इसे हम पहले टाइट कर देंगे और फिर इसका जो आगे लगेगा ये गियर पार्ट है।
मेनली गियर पार्ट में गियर पार्ट में बहुत ही कम प्रॉब्लम होता है, नहीं के बराबर प्रॉब्लम आती है। ज़्यादातर ये motor पार्ट में ही प्रॉब्लम आता है, इसलिए आप इसे जब भी ओपन करोगे तो ये आपको आसानी से दिख जाएगा कहाँ पर ये प्रॉब्लम है। मैंने इसे फिट कर दिया और ये जो आपको ब्लैक कलर का दिख रहा है motor के चारों साइड, ये जो है कूलिंग फैन की तरह ये काम करता है। जब ये जब ये रोटेट होता है तो ये हीट होता है, उसी को ठंडा करने के लिए ये कूलिंग फैन इसमें लगाया गया है। और ये इसमें गियर में कुछ इस तरीक़ा से लगता है, जब इसे प्रेस करोगे इसमें लग जाएगा। थोड़ा लगाने में यहाँ पर दिक्कत होगा क्योंकि ये इसको इसके जगह पे लगाना पड़ता है। फिर हम इसके सारे स्क्रू को लगा देंगे और इसे हम यूज करके देखेंगे एक्चुअली में ये वर्क कर पा रहा है या फिर नहीं कर पा रहा है। यदि आपके घर में भी इस तरीके का कोई भी सामान पड़ा हुआ है और उसे repair करना है तो आप उसे खुद से repair कर सकते हो बड़े आसानी से। आपको ये मन में डर लगता होगा कि ये जब हम इसे ओपन करेंगे तो ये और ज़्यादा ख़राब होगा। एक्चुअली में जब उसे ओपन करोगे तो आपको उसका बारे में पता चलेगा एक्चुअली में ये वर्क कैसे करता है। हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है, मेरे वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।